अब तीसरा काम, चुकि दोनों में पावर आ गया, मशीन अब काम करने के लिए रेडी है, अब हम CPU के पावर बटन को ओन करें लिए, कोई आउट है, देख लीज़े, अब ये बटन अलग अलग जगा हो सकते हैं, किसी के ऊपर होता है, किसी के बीच में होता है, किसी के निच यहां मोटा सा बीच में दिया है, जैसा केबिनेट, वैसा सुल्ट, बात कोई दिकत है, अब हमी इनसान है, किसी का स्किन थोड़ा हलका है, किसी का बहुत ब्राइट है, किसी का थोड़ा कार्क है, तो चेंज़े जाते हैं, लेकिन देखने में तो सब लगता है, किसा वो इ UPS मिल गया, एक ही बटन दबाओ, तो उसके आवाज आएगी, बिप करको, अभी जब मैंने on किया तो कोई आवाज आईगी, तुकि मैंने power on किया है, यूपियस आवाज आएगी, बिप की आवाज आती है कि निया, अपके board में smart board है, मैंने आपको वो भी operate करना सिखाया है, त तो वो बिप की आवाज आएगे, इट मेंस, मॉनिटर में और प्रोसेसर, बने CPU में, दोनों में power चला गया होगा, क्योंकि ये टोनों प्रक कहां लगे हूए होंगे, यूपियस के पीछे, कोई डांट है, यहां तक समझ में आगे, आजे बने, अब जब हो गया, तो क्या दबाऊंगा, विलीक अन इट, पावर आगे हाच में, आब होड़ा सबूट लेगा, बूट मतल, सारे फाइल को अपने मेमोरी में डाल रहा है, ओ थोड़ा सा ताइम लेगा, श्टरटिं लिग रहा है, यानि की प्रोसेसर, साड़ी फाइल को, सारे इंपोर्टेंट को अपने दिमाग में डागा अब दिमाग का मतलब क्या होता है अब किसी को आज के बाद कंप्यूटर हम करने में को दिकत होगी कि अब कि मेरा अब कोटव करता है मतलब वह अभी बीजी है क्या है माउस पर कोई चीज राउंड राउंड कर रही हो मतलब आपके यूट्वेश डाउंड राउंड कर लगता मतलब नेटवर्क नहीं है कहते हैं ना बीजी है